अगर आपको AutoCAD सीखना है अगर आपने इसे फ़ले सॉफ्टेर स्टार्ट ने किया तब सले के तब तक कि आपको इदम प्रोपर प्रोजेक्ट करना है अगर आपको प्रोजेक्ट करना आता है तो आप किसी भी समय एवेन आप अगर जॉब कर रहे हैं तो आप प्रोजेक्ट को बहुत ही अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं मलब फुल टाइम जॉब कर रहे हो और आप अगर इसका क्यों एक छोटा सा ओफिस भी आपने खोल लिया और प्लानिंग की करके आपके प्लानिंग करके दे रहे हैं आराम से पचीस सिटीस दियार रुपए कि जौब आगरम से आपको मिल जाएगी आपको कभी किसी के ओफिस में जाने जरूरत नहीं आप सिर्फ घर बैठके प्लानिंग करके पैसे कमा सकते हो तो दोस्तों इसको आपको सीखना कैसे आपको आप सोच रहोगे किसी इंसिटूट में जाना पड़ेगा इन्वेस्ट क दियुक्त करते हूँए आपको बताता जाऊंगा कि इस क्लास1 के लिए क्या डर्प्रहां करता रहोगा इक एक करके आपको मेरे पास टीम है जो मुझे प्रॉप फिर्प्रहु करने के प German करना रहें है और आप तक मैं मटे लिए ही पहुँछवाा दूंग produkt और आप आप class wise class के बाद दूसरा class दूसरा class गांगे 30 से 40 classes होंगे जिसमें आप expert level पे AutoCAD पहुंच सकते हो expert level in the sense आप वो लोगे किस तरह के expert level तो मैं आपको बता दू कि लबग आप इस तरीके के अच्छे-च्छे है elevation साब त्यार कर सकते हैं इस तरीके के elevation अगर आप बताओं कि तो कौन नहीं देगा आपको जौब लोग जौब के लिए परसान दरते हैं लोग बुस्ते हैं कि मुझे सब जौब चाहिए बट मैं करता है जौब तो ठीक है जौब तो लग जाएगी बट काम तो आना सब्सक्राइब करेंगे और मुझे कम से कम 100 लाइक चाहिए अगर आपने 100 लाइक दिया तो मैं डेफिलेंटी एक एक वीडियो डेली यूनिक्ट करेंगे और मुझे कम से कम 100 लाइक चाहिए करेंग में 9 अपको अप्लोड करके दूँगा उतने ही वर्ग को आप प्रैटिस कर लिजा आपके पास्टोर्य नहीं है तो भी आप कमेंट करिए मैं आपको अपनी वेबसाइट पर सॉफ्टेर भी प्रवाइट कर दूँगा तो आपको सॉफ्टेर ही हो जाएगा अगर आ आपको यहां तक पहुंचना है मैंने आपको दिखा दिया कि मैं आपको यहां तक पहुंचना चाहता हूं थोड़ा से बिसिकली अपने बारे में बता दू मैं कॉर्परेट टेनर हूं मैं अच्छ करता हूं तो मैं आपको अभी अच्छ करता हूं अगर आपने साथ दिया तो मैं सारे शॉफ्टेस को 1x1 series से start करूँगा series in the sense first class class 1 से लेकर last class तक आप पूल लेकर जाऊए तो hope आप इस video को बहुत ही ज़्यादा प्यार करोगे और साथ ही साथ एक काम आपको और करना है कि इस video में जो भी आपके ऐसे दोस्तें जिनकी job अभी नहीं लगी है प्लीज उनको share करिए और share करको उनको बताईए कि आप एक एक वीडियो को देख डालिए तो आपकी definitely job लग जाएगा इसके लिए मैं एक अलग playlist बना देता हूँ AutoCAD for job AutoCAD for job आप उसको लिए फटाफट और एक एक करके तीस वीडियो मैं आपको डिली देता जाएंगा और आप गर चाहेंगे तो मैं और भी ज्यादा वीडियो जल्दी जल्दी देता रहूंगा जिसे आपको जल्दी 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 जाब बिल सके चलिए तो स्टार्ट करते हैं AutoCAD और स्टार्ट करके हम लोग कुछ नई चीज़े सीखते हैं उसके बाद हम लोग देखेंगे कि क्या बोलते हैं अगर आपने कमेंट किया और आपका अच्छा मुझे कमेंट आया तो मैं definitely आपके लिए सारे वीडियो दियार करूँगा तो रिबन पैलेट आपको पता होना चाहिए और इसके बाद यह जो बॉक्स इसको बोलते हैं drawing area ठीक है यह drawing area है यह क्या है यह status भार है यह क्या बताता है कि आपने क्या कहम किया क्या अभी दिको मैं 3D model खुला था उसके बाद मैंने आपको recording करने के लिए 2D model खुला तो यह आ करना क्या क्या है तो इसको command from भी बोलते हैं ठीक है और यह जो होता है इसको बोलते है navigation बाहर जिसमें हमको लोग east west north south planning करते हैं बहुत यह helpful होता है किस डारेक्शन में करना है वास्टू के लिए कि किस एक करना है वह सारी चीज़े इसमें देखते हैं तो यह यह तो थी basic च होती है यहां पर जो भी टूल होंगे तूल का नाम होता है command तो यहां पर जो पहला टूल है इस पूल का नाम है line command क्या नाम है line command क्या नाम है line command इसकी shortcut की होती है L enter आप चाहे तो ऐसे click करके 30 अगर आप चाहते है कि line आपकी सीधी बने मॉडल बॉक्स में आपके पास एक command होती है इसका नाम है और थो इसकी shortcut की होती F8, F8 पर click करके भी आप डारेक्ट इसको on कर सकते है इससे फाइदा क्या होगा आपकी line जो होगी वह straight बनेगी अगर आप चाहते हो की line यहां से बने तो तो आप यहां पर click करके बना लोगे बट अगर आपको यहां पर बीना इस click किये आपको बनाना है तो क्या करना है एल इंट है shortcut की आपको आना चाहिए जिससे आपका काम हेल्फ होल रहा है बहुत जल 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 जो तो यहां पर जाना है कितना 20 अधर जाना है कितना आपको पता ही नहीं होता है कि आप लाइन खीचे तो खीचे क्योंकि कमांड ही नहीं कोई तो आपको अगर shortcut की आता है इसके बाद होता है पॉली लाइन पर क्लिक करेंगे या पील इंटर इसकी होती है इस पर क्लिक करेंगे और इसके प्लिक करके आप इसे माल लें जे 50 और यहां पर हम लेक्रिट सेके 50 और यह तर गया 50 तो इस तरीके से 50-50 करके हैं अब अगर मैं आपसे पूछू कि लाइन और पॉली लाइन में डिफरेंस क्या है तो आपको बताना है कि में सिंगल सिग्मेंट , देखें आप ऑफ सिंगल सिग्मेंट हैं सिंगल सिग्मेंट इस काॉल साइन और कॉंबीनेशन अ और इस पर क्लिक करेंगे किसी एक corner पर सबके सब एक साथ select हो जाएंगे, तो combination of line is called polyline और single segment is called line, अभी भी यह अलग है, अगर अपने polyline से बना है तो उसमें आपका यह combination है, इसलिए इसके benefits कही है, अगर आप इसके midpoint पर रखेंगे तो आप देखें आपको पला option मिलेगा क्या stretch, इसमें जैसे क्लिक करेंगे, आप चाहें जितना चाहें, उतना आप अपने line को, polyline को आप stretch कर सकते हो, यहाँ पर दूसरा option जो आता है, उसका नाम है add vertex, आप इसमें नयने vertex add कर सकते हो, साथ इसमें और भी है convert to arc, इस तरीके से हम लोग arc भी इसके अंदर draw कर सकते हैं, और अभी बहुत धेर सारे function है, polyline के, more than 10 function है, इसके लिए एक separate video बनाऊंगे, what is the use of polyline, उसको आप देखेगा, बट पहले आपको line और polyline समझना है, जिससे आप किसी भी ट्राइं को त्यार कर सके, क्योंकि सबसे आदर जरूद किसकी पड़ेगी, line और polyline की, ठीक है, तो अभी इस वीडियो में, मैं class नहीं लेने जा रहा हूं, बस मैंने इस वीडियो में आपको बताया है, कि line कैसी यूज़ करते हैं, polyline कैसी यूज़ करते हैं, यह रहा हमारा 2D का palette, अगर आपको 3D में जाना तो यहाँ और work space पर क्लिक करना होता, और यहाँ पर 3D modeling पर जैसे क्लिक line command की क्या यूज़ होता है, polyline का क्या यूज़ होता है, साथ ही साथ ortho का क्या यूज़ है, ortho क्या करता है, straight line की इसकी shortcut की क्या है, f8, f8, line, linter, polyline, p, linter, shortcut की बहुत ही ज्यादा important है, यह जब आप आप test देने जाओगे, तब आपको समझाएगा, अरे वा, इसकी तो बहु क्या करना है, नीचे comment करना है, आपना email id, इससे मैं आपको एक workbook दे सकूट, three of cost, जिससे आप घर पे बैटे, पहले session, दूसरे session, तिसरे session, को daily practice कर सको, तो session 1 जो आज हुआ है, इसके लिए मेरे पास workbook है, बट आप नीचे comment करिए, उसके बाद हम आपको, क्योंकि जिसको चाता हूँ, जो सी planning करते हैं, मैं आपको structure का कैसे plan करते हैं, कैसे footing का आपको दिखाते हैं, कैसे column को represent करते हैं, column में कैसे bar को represent करते हैं, यह सारी चीज़़ सी छाना चाता हूँ, इसके लिए मुझे कुछ नेची आपका प्यार चाहिए, आपका likes चाहिए, आप जैसे मुझ में आप लिफ पाले नहीं देखा होगा ठीक है थेंक यू और आप से बस लास्ट रिक्वेस्ट कि आप अगर नए यूजर ने तो सब्सक्राइब करिए और वेल आइकॉन पे आपको घंटी जरू दबाईए जैसा कि हर एक यूटूबर आशकल बताते हैं आपको तो भी बेल आइकन दबाएं और जो भी आपके फ्रेंड है मैं बोलूगा कि उनको जॉब देने के लिए यह मैंने कदम उठाए कि जिससे कुछ लोग बेरुजगार है जो खुद का काम स्टार्ट करना चाहते हैं उन लोगों को बहुत हेल्फ होगा और जो कंपनियों में भी जॉब च झाल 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 झाल